क्वेश्चन है सर शादी करनी है कब करनी चाहिए, what is the right age? तो भाई मैं अपने एक्सपीरियंसेस से और जितने लोगों से मिला उनके एक्सपीरियंसेस से आपको बताने की कोशिश करूंगा कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एक अच्छा लाइफ पार्टनर मिलना बहुत ज़रूरी है। वाई? मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस देखे जहां पर एक अच्छा लाइफ पार्टनर मिला और स्ट्रगलिंग के टाइम पे मिल गया तो ज़िंदगी उसके बाद कामयाबी की तरफ जाती चली गई। आप पैसे जोड़ते चले गए, आपने अपनी प्रॉपर्टीज़ बनाई, परिवार के साथ रहे, बहुत ज़रूरी था। फिर मैंने कहीं पर ऐसे भी देखे केसेस जहां पर लोगों ने स्टेबिलिटी को देखते हुए बाद में शादी करी, बट लाइफ पार्टनर अच्छा नहीं था और बाद में कोर्ट कचहरियों के चक्कर काट रहे हैं, डिवोर्स के चक्कर काट रहे हैं और ज़िंदगी को पाँच साल पीछे लेके चले गए। सो, सबसे ज़रूरी चीज़ शादी के अंदर है वो है लाइफ पार्टनर। कब का नहीं है, टाइम का नहीं है, जब वो लाइफ पार्टनर समझ में आ जाए तब आपको शादी कर लेनी चाहिए। First thing. सेकंड थिंग जो मैं आपको बताना चाहूंगा वो ये बताना चाहूंगा कि marriage is not about love, marriage is about compromises, marriage is about sacrifices, marriage is about fights, marriage is about खूब सारा गुस्सा। This is real because love is unreal. ये आपको समझना पड़ेगा। So you just have to plough through. ये नहीं कि शादी करी समझ में आया तलाक, शादी करी समझ में आया तलाक, नहीं चलेगा। I have been, I had been in relationship for ten years और छह साल हो गए शादी को, दबा के लड़ाइयां होती हैं। बस यही चीज सोची हुई है कि कुछ भी हो जाए भाई, अब तो प्लो करना है, अब तो बस जूझते रहना है, अब गिव अप नहीं कर सकते, राइट। अब next question that comes is sir what, चलो लाइफ पार्टनर में अच्छा मिल गया, कौन सा सही टाइम रहेगा शादी करने का? वेल गाइस, अगर मैं अपनी बात करूं, जो मुझे लगता है that is कि जब आप अपना क्लास वन के एग्जाम्स दे रहे हैं, that mean आप सेकेंड ईयर लगभग लगभग बन चुके हैं, और या फिर जब आप कैप्टन के एग्जाम्स दे रहे हैं उस टाइम पे is the right time to get married, because जब आप एग्जाम्स देते हैं कम से कम आप एक साल घर पे होते हैं, उस टाइम पे बहुत अच्छा अटैचमेंट बन जाता है। That is the best time to get married. But इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने कैप्टन के एग्जाम या सेकंड चीफ इंजीनियर के एग्जाम आप at the age of thirty five दे रहे हो तो आपको थर्टी फाइव के एज में शादी करनी है। हाँ, अगर ये थर्टी के आसपास है at the age of twenty nine thirty और अगर आपको एग्जाम दे रहे हो, that is the right time to get married, because that is a time when you take your spouse, when you can take your spouse with you to give exams, spend a lot of time, घूम फिर सकते हो, थोड़ा पैसा है, जय माता दी। So this is an advice from my end. All I can say is यार एक बार अगर कर ली तो फिर पीछे मुड़ के नहीं देखना है, first thing. Second thing is ज्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखो कि यार शादी is about ओहो सिंड्रेला वाला अफेयर होगा, बड़े प्यारे घूमेंगे फिरेंगे गाने चलेंगे, नहीं, लड़ाइयाँ होंगी, जूझना पड़ेगा, कॉम्प्रोमाइज करने पड़ेंगे, सेक्रीफाइस करने पड़ेंगे, and at the end of the day we can't give up. और ये आप लोगों के लिए भी नहीं है भाई, मेरी शादी को छः साल ही हुए हैं, अभी बहुत सारे साल बाकी हैं, मैं भी गिव अप नहीं कर सकता। ये आपके और मेरे दोनों के लिए रिमाइंडर है। So seafarers last but not the least, जो लोग शादी कर चुके हैं प्लीज अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए कमेंट सेक्शन के अंदर और बताइए कि आपके हिसाब से शादी कब करनी चाहिए। और जो लोग अभी वो लवी डवी सिस्टम से जा रहे हैं, अफेयर सिस्टम से चल रहे हैं, जिनके रिलेशनशिप चल रहे हैं, आप बताइए भाई आप कब करने वाले हो। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, and last but not the least please comment कीजिए डाउन बिलो कि आपके हिसाब से right age for a seafarer to get marriage कब की है। जय माता दी।